Hello friends, good morning. आज के वीडियो में हम लोग जानेंगे कि कोर्स तो कर लिये हैं. अब आगे का कौन सा कुर्स करें? आगे केरियर को आगे बरहने के लिए कौन सा कुर्स करें? ठीक है? जैसे कि आप Diploma Fire Safety का कौर्स कर लिये हैं, Diploma Industrial Safety का कौर्स कर लिये हैं, तो आप नीबोस का कोर सकते हैं नीबोस कोर्स होता नहीं है, नीबौस New Tax Science एक बोड़ है इसमें एसेसजव का कोर्ष कियागी आइजय का लगाई जाता है आजीया सेगी का कुर्स कराई जाता है आजी़ का भी कोर्स कराई जाता है जैसे कि IGC क्या होता है International General Certificate Occupational Health and Safety यह IGC का कोर्स है जो की निवोष कंड़क्ट कराता है इसके लिए आपको Best Institute की तलास करना परेगा वाइशा इंस्टिट जो इस को कराता हूँ इस कोर्स में आपको जो भी Certification आएगा वो फ्रम इंगलेंड यानि UK से आता है UK Best आपका IGC का Certificate होता है जो की International Level पर Valuation रहता है ठीक है उसको भाइलू रहेगा अगर आप उस कोर्स को करते हैं ठीक उशी प्रकार आप आयोश का कोर्स कर सकते हैं आयोश का मतलब होता है Institution of Occupational Health and Safety इसमें MS का कोर्स करा जाता है जैसे Managing Safety, Working Safety इस कोर्स को करके आप अपना योगदान विदेश में शेफ्टी फिल्ड में दे सकते हैं और इसमें आच्छा और भी कर सकते हैं मौन्थली सेलरी का बात करें तो 4000 रियाल से 8000 रियाल तब कर सेलरी है फ्रेसर में है तो आप 40-50,000 इंडिया का मौनी कमा सकते हैं अगर experience बन गए तो आपका सेलरी महीना का 2.5 रुपिया होच रखता है इस फिल्ड में आप डेफिनेटिली आई हैब आई थिंक आपको इस वीडियो के माधियम से आपको इंटरनेशनल कुर्स के बारे में कुछ नॉलिज मिला होगा पिलिज लाइक और सब्सक्राइब माई यूटूब चैनल टेकनिकल कंटेस्ट इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा सेर कीजिए और मेरे को सपोर्ट कीजिए ताकि इसी तरह का वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहूँ